नमस्कार दोस्तों, target with PS Parihar channel में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती की और एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती की। सुबह की वीडियो में मैंने आप लोगों से बताया था कि आज एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती की सुनवाई होनी है। शेष दो विषयों का जो परिणाम है, हिंदी और सामाजिक विज्ञान, उसको लेकर के केस किया गया। विद्यार्थियों ने बहुत सारा धरना प्रदर्शन भी किया इसके लिए और वाराणसी भी गए थे। फिलहाल रिजल्ट निकला नहीं, इसलिए विद्यार्थी कोर्ट पहुंच गए हैं और आज इसकी सुनवाई हुई, लेकिन कोई निर्णय नहीं निकला। फिर से जो इसकी डेट है वो 16 जुलाई लगा दी गई है। विद्यार्थियों का कहना है कि जो आज बहस हुई वो काफ़ी सकारात्मक रही और हो सकता है कि विद्यार्थियों के पक्ष में निर्णय आ जाए, यानी कि आज जो हिंदी और सामाजिक विज्ञान का परिणाम है वो जारी करने का बहुत जल्द आदेश आ जाए। लेकिन इसकी एक तरफ एसटीएफ जाँच कर रही है वाराणसी में और उसने अभी तक चार्जशीट भी दाखिल नहीं की है, तो इसलिए अभी कुछ भी, भी बता पाना बहुत मुश्किल है। हाई कोर्ट भी ये देखना चाहेगा कि चार्जशीट में आखिरकार लिखा क्या है। फिलहाल 16 जुलाई को जो भी अपडेट होगी मैं आपको दे दूंगा और वाराणसी की जो भी अपडेट होगी आपको इस चैनल के माध्यम से मिल जाएगी। एलटी ग्रेड के बारे में विद्यार्थी बताते रहते हैं कि सर आजकल आप एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती और यूपी ट्रिपल एस सी की जो न्यूज़ है वो कम देते हैं। असल में एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती के बारे में भी कुछ अपडेट हो नहीं रही है और यूपी ट्रिपल एस सी भी बंद चल रहा है, इसलिए दोनों की कोई अपडेट नहीं है, तो अपडेट आए कहाँ से। बात कर लेते हैं उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती की। सो चौदह जुलाई को फाइनल बहस होनी है कट ऑफ को लेकर के। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती केस में उत्तर प्रदेश सरकार की तरफ से सत्रह पन्नों का काउंटर एफिडेविट रेडी है और अभी अभी टीम को उसकी कॉपी प्राप्त हो चुकी है, ये बात लिखी है शिक्षा मित्रों ने। आ, सरकार के द्वारा सात जुलाई को इस काउंटर एफिडेविट को सबमिट कर दिया जाएगा और शिक्षा मित्रों ने कहा कि इसके जवाब में इनको रिप्लाई रिजॉइंडर दाखिल करने का मात्र सात दिनों का समय दिया गया है। इन सात दिनों में टीम के अधिवक्ताओं द्वारा इस काउंटर का बेहतरीन जवाब तेरह जुलाई तक माननीय न्यायालय में दाखिल कर दिया जाएगा। टीम इस काउंटर के प्रत्येक बिंदु की गहनता से अध्ययन कर रही है। सरकार भी अपनी पूरी कोशिश में है कि सर कि साठ पैंसठ पर भर्ती करवाने दिए जाए, काउंसलिंग शुरू करवाई जाए। उधर शिक्षा मित्रों का कहना है कि चालीस पैंतालीस पर आर्डर आए, डबल बेंच को चुनौती दिया है शिक्षा मित्रों ने। उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती, जहां पर शिक्षा मित्र चाहते हैं कि साठ पैंसठ वाले बाहर हो जाएं और साठ पैंसठ वाले विद्यार्थी चाहते हैं कि शिक्षा मित्र बाहर हो जाएं, और जो साठ पैंसठ के विद्यार्थी हैं वो चाहते हैं कि बीटीसी वाले बाहर हो जाएं, बीटीसी वाले चाहते हैं बीएड वाले बाहर हो जाएं, बीटीसी वाले चाहते हैं 2015 के बीटीसी वाले बाहर हो जाएं। एक दूसरे को बाहर करने की लड़ाई लड़ रहे हैं और ये सारी गलती सरकार की है। सरकार की जो नियमावली है वो बिल्कुल स्पष्ट है, कुछ भी साफ-साफ नहीं है और इसीलिए रोज़ कोई ना कोई मुकदमा दाखिल हो जाता है। फिर से एक मुकदमा दाखिल किया गया है। मैंने कल ही बताया था कि एक किसी तरीके से एक मामले का कल पटाक्षेप हुआ था और फिर एक ये नया मामला है बीटीसी की तरफ से दाखिल एसएलपी डायरी नंबर 12016 की सुनवाई माननीय सर्वोच्च न्यायालय में। बीटीसी के अभ्यर्थियों ने एक केस किया सुप्रीम कोर्ट में कि उनको वरीयता दिया जाए और बीएड के जो अभ्यर्थी हैं उनको बाहर कर दिया जाए। ये लिखा है कि इस माननीय सर्वोच्च न्यायालय में पूर्व निर्धारित ट्रेंड बीटीसी का मामला जिसकी सुनवाई दिनांक 9 जुलाई 2020 को आइटम नंबर 11 पर नियत हो चुकी है। आप सभी को सूची हो कि टीम के कथना मुताबिक दो बारह हज़ार सोलह की सुनवाई उनहत्तर हज़ार से संबंधित court justice U U Lalit, justice Mohan Shantanagoudar, justice Vineet Sharan ji की बेंच में होगी, सीनियर का नाम। तो ये जो केस है इसकी सुनवाई 9 जुलाई को होगी और इन विद्यार्थियों की अपील है कि बीएड के जो अभ्यर्थी हैं वो अवैध हैं और इन बीएड के अभ्यर्थियों को बाहर किया जाए। बीएड के अभ्यर्थी अवैध कैसे हो सकते हैं जब एनसीईआरटी और एनसीटीई और उत्तर प्रदेश सरकार सभी ने बीएड के अभ्यर्थियों को अनुमति दी है, इसलिए बीएड के अभ्यर्थी इस भर्ती से बाहर होना बहुत मुश्किल है। वैसे बीएड के अभ्यर्थी अगर नहीं होते तो ये जो उनहत्तर हज़ार सीट है ये भर भी नहीं पाती और ये सीट खाली रह जाती। इसीलिए बीएड के अभ्यर्थियों को समय समय पर रखा गया है, शिक्षा मित्रों को समय समय पर रखा गया है, चूँकि बीटीसी के जो अभ्यर्थी थे वो संख्या में भी कम है और सुपर टीईटी को भी अच्छी तरीके से पास नहीं कर पाते हैं। अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती में हम लोगों ने देखा है कि सुपर टीईटी में जब बीएड नहीं था तो बहुत सारी सीटें, लगभग चौबीस हज़ार सीट खाली रह गई। इसीलिए जब बीएड आया तब सुपर टीईटी में एक लाख पैंतालीस हज़ार के लगभग विद्यार्थी पास हुई। इसके बाद में आज एक और केस की सुनवाई हो रही है उत्तर कुंजी प्रकरण की। अभी तक वो केस फाइनल नहीं हुआ है। ऋषभ मिश्रा का ये केस है और कुछ प्रश्नों को लेकर के विवाद था। पहले मामला सिंगल बेंच में गया था, सिंगल बेंच ने 12 जुलाई तक स्टे कर दिया था, डबल बेंच ने हटा दिया था और उसके बाद में फिर से विद्यार्थी आ गए सुप्रीम कोर्ट। हालांकि इसी तरीके का एक और मामला था अमिता त्रिपाठी का, जिसको सुप्रीम कोर्ट ने खारिज कर दिया था। देखते हैं कि आज ऋषभ मिश्रा वाला मामले का क्या होता है। जो भी अपडेट होगी आपको इस चैनल के माध्यम से दे दी जाएगी। ये हो गया आज का वीडियो। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो, आपके काम को हो तो लाइक अवश्य कर दिया करें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।